Hello guys, welcome back to my channel. आज जो है हम sebi के जो चैप्टर हमारा चल रहा था उसका आगे का टॉपिक करने जा रहे हैं, जो कि है guidelines for issue of shares. कि अगर कोई भी कंपनी अपने शेयर्स को इशू करती है तो उनको किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, किस तरह की जो गाइडलाइंस हैं वो sebi ने उनको दी हुई हैं। ठीक है, so SEBI has provide the guidelines for the issue of shares by the companies to ensure proper disclosures and investors protection. अब sebi ने ये जो है इशू ऑफ शेयर्स के लिए कंपनीज को गाइडलाइंस क्यों प्रोवाइड करी हैं कि जो भी उनके अकाउंट्स को जो डिस्क्लोज करने का प्रोसेस है या जो भी डिस्क्लोज उनके अकाउंट से होना चाहिए कि जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स उनकी कंपनी में इन्वेस्ट करने आते हैं, तो वो प्रॉपर डिस्क्लोज करें अपने अकाउंट्स को, कहीं भी किसी भी तरह की जो है इन्वेस्टर्स की तरफ से कोई भी धोखाधड़ी ना हो जाए, ठीक है, और इन्वेस्टर की यहाँ पर प्रोटेक्शन बनी रहे, इसलिए इन्होंने है जो है sebi ने गाइडलाइंस निकाली हैं। सो अब यहाँ पर जो उन्होंने गाइडलाइंस निकाली हैं वो है, पहला है first issue by a new company. अगर किसी न्यू कंपनी ने अपने फर्स्टली इशू को शेयर्स जो हैं मतलब उनको इशू किया है तब उनके लिए क्या गाइडलाइन है, और किसी एक एग्जिस्टिंग कंपनी जो थी उसने अपनी पुरानी कंपनी को न्यू कंपनी में सेटअप कर लिया तो उसके लिए क्या गाइडलाइंस हैं और उसका फर्स्ट इशू निकाल रही है उस न्यू कंपनी का। ठीक है, मान लो मेरे पास एक कंपनी थी एबीसी लिमिटेड, अब मैंने इसको जो है कन्वर्ट कर लिया, नई कंपनी खोल ली इस कंपनी को बंद करने के बाद, तो वो जो मैंने नई कंपनी खोली मान लो मैंने वो खोल ली एक्स वाई जेड। ठीक है, अभी जो एक्स वाई जेड है, अब इसके जब मैं शेयर्स को इशू करूँगी फर्स्ट इशू होगा, तो वो फर्स्ट इशू उस टाइम पर जब मैंने एग्जिस्टिंग बिजनेस को बंद कर कर नए बिजनेस को ओपन करा है, नया बिजनेस सेटअप करा है, तो उस केस में क्या गाइडलाइंस होंगी। ठीक है, फिर है public issue of existing listed company, और ये बात है एग्जिस्टिंग अनलिस्टेड कंपनीज। अगर आपकी, आपने पब्लिक इशू कर रहे हैं और आपकी जो कंपनी है वो लिस्टेड कंपनी है तब क्या गाइडलाइंस हैं, और अगर आपकी कंपनी अनलिस्टेड है तब क्या गाइडलाइंस है। लिस्टेड और अनलिस्टेड में क्या मतलब होता है कि वो कंपनीज जो कि under the companies act registered है हम उनको बोलते हैं लिस्टेड, लेकिन अगर जो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड नहीं है और उन्होंने कंपनीज एक्ट की गाइडलाइंस को फॉलो नहीं किया है तो उनको हम अनलिस्टेड कंपनीज के अंदर इंक्लूड करते हैं। फिर आता है first issue by existing private closely held companies, कि पहला इशू जब हम प्राइवेट कंपनीज हैं कोई उन्होंने कर रखी है तो उस टाइम पर जब वो पहला इशू करेंगी तब क्या गाइडलाइंस होंगी। ठीक है, सो हम पहले वाली जो है ये भी पढ़ते हैं न्यू कंपनी की। अब जो न्यू कंपनी है वो एक तो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी भी हो सकती है, दूसरी बात वो फाइनेंस कंपनी भी हो सकती है। तो पहले हम मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का केस पढ़ेंगे, आफ्टर that finance company का। ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में should be dividend paying company, ये जो है कंपनी कितना डिविडेंड पे करेगी। ठीक है, A company can make a public issue when it has a track record of dividend payment of preceding 3 years. कोई भी कंपनी अगर इशू करती है न्यू कंपनी जो कि मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, अगर वो अपना पब्लिक इशू करना चाहती है शेयर्स का तो उसका जो ट्रैक रिकॉर्ड है उसको चेकआउट किया जाता है कि क्या उसने पिछले तीन साल में डिविडेंड को पे किया है और कितना डिविडेंड वो पे कर रही थी। तो उसका जो है ट्रैक रिकॉर्ड चेक करते हैं। लेकिन अगर if don't then can be made public issue when its project is evaluated by public financial institution. अब अगर क्या है कि मान लो अगर उसने किसी भी तरह का अपना ट्रैक रिकॉर्ड नहीं रख रखा है तो वो क्या करती है, जो भी पब्लिक फाइनेंशियल, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होती है उनके पास जाती है और अपनी जो अकाउंट्स वगैरह होते हैं पब्लिक इशू करने के लिए उनको इवैल्यूएट कराती है। अगर वो इवैल्यूएशन के बाद हाँ बोल देते हैं तो, तो वो अपनी जो है इशू कर सकती हैं शेयर्स को। फिर नेक्स्ट आता है हमारे पास infrastructure company. On 9 September 1988 infrastructure company जो है was exempted from making a minimum public offer of 25% of its security. यानी अगर वो 25% ऑफ सिक्योरिटी को ऑफर करती हैं तो किसी भी तरह की गाइडलाइंस वगैरह उनको ज़्यादा फॉलो नहीं करनी पड़ती, वो आराम से कर सकती हैं। तो यहाँ पर यही बोला है was exempted for making a, यानी अगर 25% का उनको सिक्योरिटी को पब्लिक को ऑफर करना है तो वो कर सकती हैं। 5 share holders of offer of rupees 1 lakh, 5 share holders तक को ऑफर कर सकती है, 1 लाख रुपए तक की पब्लिक ऑफर कर सकती है। उसके बाद मिनिमम सब्सक्रिप्शन 90% तक, ठीक है। उसके बाद है minimum public offer by IT, media, entertainment and telecom companies. 17 August 1990 में it make and offer 20% of the post equity issue. अगर उनको इक्विटी को इशू करना है तो पोस्ट इक्विटी इशू यानी इशू जो करेगी वो 20% तक कर सकती है एज, uh, अकॉर्डिंग टू 17 अगस्त 1999। लेकिन जब 17 अप्रैल की बात आई तो जो मीडिया है और अदर पर्सन्स भी जो हैं यहाँ पर पब्लिक ऑफर कर सकते हैं 10% का। और उसके बाद, अ, मीडिया और अदर्स जो हैं ऑफर कर सकते हैं, जो वो ऑफर करते हैं उसका जो वैल्यू है वो 5 करोड़ से <clears throat> कम का नहीं होना चाहिए। IPO size and pre issue net worth. A company is allowed to make initial public offer up to 5 times of net worth. Net worth के 5 टाइम्स तक जो है पब्लिक ऑफर कर सकती है कंपनी। स्टार्टिंग वाला इनिशियल पब्लिक ऑफर जो करती है, आईपीओ ऑफर करती है, तो वो जो है 5 times of the net worth यानी जो शेयर होल्डर्स फंड तक होते हैं वो वाले तक वहाँ तक जो है ये ऑफर कर सकती हैं। And profitability according to the guidance, जो भी आपको प्रॉफिट अपना रखेंगे वो गाइडेंस के अकॉर्डिंग रखेंगे। If company do not have such track record then they are allowed to raise capital through big book building. अगर किसी कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है प्रॉफिटेबिलिटी वगैरह का, तो वो जो है जो कैपिटल है वो बुक बिल्डिंग के थ्रू रेज करेगी within 60% of the issue allotted To qualified institutional buyers. जो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स होते हैं उनको अपना साठ परसेंट जो है इशू कर देगी और उसके बाद वो बुक बिल्डिंग के प्रोसेस से ही इशू करेगी अगर उसके पास उसका कोई पर्टिकुलर ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है। फिर आ जाता है फाइनेंस कंपनीज का। Those companies who have a minimum track record, जिसका मिनिमम ट्रैक रिकॉर्ड कितना हो, दो साल का, ऑफ ऑपरेशन और रजिस्टर्ड, और जो कि किस में रजिस्टर्ड हो, as a non banking finance by the RBI, RBI के under non finance banking finance company के चलते, जैसे मान लो कि एक फाइनेंस कंपनी है ए लिमिटेड, ठीक है, उसको आरबीआई के अंडर वो रजिस्टर्ड हुई हो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी के बिहाफ पर, और SEBI के बिहाफ पर किस तरह से हुई हो, एज एन इंटरमीडिएरी, इंटरमीडिएरी की तरह, तो वो एलिजिबल होते हैं सिक्योरिटीज़ को इशू करने के लिए, ठीक है। अब हमारा सेकंड पॉइंट आता है कि अगर फर्स्ट इशू जो है न्यू कंपनी करती है जिन्होंने एग्जिस्टिंग कंपनी को, एग्जिस्टिंग कंपनी के चलते न्यू कंपनी को सेटअप किया होगा। A new company established by an existing company which has the record of consistent profitability, consistent उसकी प्रॉफिटेबिलिटी हो पिछले पाँच सालों में, तो और वो क्या कर सकती है, इशू प्राइस को भी आराम से फ्री डिटरमाइन कर सकती है, किसी भी तरह की उनके ऊपर ऑब्लिगेशन नहीं होंगी जो इशू प्राइस है उसको डिटरमाइन करने के लिए। फिर नेक्स्ट है public issue by existing listed company. Existing listed company जो होती हैं can raise fresh capital in the capital market. Capital market के अंदर फ्रेश कैपिटल जो है वो इशू कर सकती हैं, और जो ये है न्यू इशू प्राइस को भी डिटरमाइन कर सकती हैं, but should be done under consultation of lead managers. जो भी लीड मैनेजर्स होंगे उनके, उनकी कंसल्टेशन के अंदर ही करेगी। अगर उनकी कंसल्टेशन के बाहर करती है तो वो लीगल नहीं माना जाएगा। उसके बाद है public issue by existing unlisted public company. They can enter in the capital market. ये भी जो है अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी, ये भी अपना जो है पब्लिक इशू कर सकती हैं और कैपिटल मार्केट में एंटर कर सकती हैं, तभी कर सकती हैं जब इनका जो है only when it has paid the regular dividend in the immediate preceding three years out of five years, यानी पा-, पिछले पाँच सालों में एटलीस्ट उन्होंने तीन साल का जो है ट्रैक रिकॉर्ड रखा हो, रेगुलर डिविडेंड पे किया हो। If its pre issue net worth become, और इसका अगर जो पहला इशू इन्होंने किया था और उसका जो नेटवर्थ है वो कितना हो जाए, फाइव टाइम्स हो जाए प्री इशू नेटवर्थ से ज़्यादा, यानी फाइव टाइम्स से ज़्यादा हो जाए तो वो पब्लिक इशू कर सकती हैं। फिर उसके बाद है first issue by existing private closely held companies. Company without good track record can determine their price at par. जो जिनका अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड नहीं होता है तो वो क्या करती हैं, पार पर ही, एट अ पार पे ही जो है प्राइस जो है डिटरमाइन कर सकती हैं। Unlisted company can price its shares freely यानी जो अनलिस्टेड कंपनी है वो अपने सिक्योरिटीज़ के प्राइस जिस तरह से उसको रखने हैं वो रख सकती हैं, तभी रख सकती हैं जब उन्होंने नेट प्रॉफिट जो है पिछले तीन सालों के अंदर अंदर अर्न किया हो, earn net profit in immediately preceding three years. कुछ एक स्पेसिफाइड लिमिट होती है नेट प्रॉफिट को अर्न करने की, अगर उतनी स्पेसिफाइड लिमिट के अंदर उन्होंने अर्न किया है पिछले तीन सालों में तो वो फ्रीली जो है अपने प्राइस को डिटरमाइन कर सकती हैं। फिर है company having good track record, जिनका पिछले सालों में गुड अच्छा रिकॉर्ड है, पाँच सालों में वो अपने प्राइस को फ्रीली रख सकती हैं। Not less than twenty percent of equity should be offer to public. Twenty percent से कम की जो रेंज है उसमें आपकी इक्विटी जो है ऑफर नहीं किए जाने चाहिए पब्लिक को, एटलीस्ट ट्वेंटी परसेंट आप अपनी इक्विटी के पब्लिक को ऑफर करेंगे। फिर आ जाते हैं guidelines for issue of preference shares. Preference shares को इशू करने के लिए क्या क्या गाइडलाइन है। कंपनी जो है फ्रीली इशू कर सकती है अपने preference shares को टू इट्स प्रमोटर, प्रमोटर को भी by following the provision of companies act. जो भी कंपनीज एक्ट में प्रोविजंस लिखे हुए हैं उनको फॉलो करके वो अपने प्रमोटर को भी जो है preference shares इशू कर सकती हैं। According to guidelines given on fourteen twelve ninety three, जो भी गाइडलाइंस इस डेट को दी गई थी, share can be allotted to existing, तो शेयर जो है प्रमोटर के साथ साथ किन किन को भी कर सकती हैं, एग्जिस्टिंग या न्यू लोकल प्रमोटर को या फॉरेन इन्वेस्टर को with the permission of share holders, उन शेयर होल्डर्स की परमिशन से जो कि इक्विटी, जिन्होंने इक्विटी के शेयर होल्डर्स हेल्ड कर रखे हैं उनकी परमिशन से 90%, जिन्होंने 90% तक हेल्ड कर रखे हैं उनकी परमिशन से इन इनको भी वो जो है इशू कर सकती है। गाइडलाइंस में यही लिखा हुआ है, तो वो बात यहाँ पे बोल रखी है। फिर है allotment should be made at a market value. जो अलॉटमेंट होनी चाहिए वो मार्केट वैल्यू पर ही होनी चाहिए, और ये कैसे डिटरमाइन की जा सकती है, या तो आप एवरेज लोगे लास्ट वीकली, लास्ट वीक का जो कि मैक्सिमम या मिनिमम प्राइस जो है पिछले छः महीनों में कितने थे उनका एवरेज निकाल लोगे, या लास्ट वीक मैक्सिमम और मिनिमम प्राइस दोनों ले लोगे और उनका एवरेज निकालोगे कितने मंथ्स का, इसमें तो मंथ्स का था सिक्स मंथ्स का, लेकिन इसमें कितना है लास्ट टू वीक्स का, टू वीक्स का लोगे और उसका एवरेज निकाल लोगे। यहाँ पे सिक्स मंथ्स का लेकर एवरेज निकाल लेना है, जिस भी हिसाब से जिस मेथड से भी करना हो वो कंपनी कर सकती है। फिर है company listed and registered under SEBI have right to allot preference shares. जो भी कंपनीज जो हैं लिस्टेड हैं और रजिस्टर्ड हैं sebi के अंडर, उनके पास राइट होता है कि वो preference shares को अलॉट कर सकती हैं to institution financial institution investors, यानी F I I, F I I, ठीक है। लॉक इन पीरियड इनका कितना होता है शेयर वारंट्स एंड डिबेंचर्स का, फाइव इयर्स का, लेकिन 2005 को में इसको अमेंड किया गया और पीरियड कितना रख दिया, सिर्फ सिक्स मंथ्स का।
फिर है guidelines for issue for right shares. Right shares को इशू करने के लिए क्या क्या गाइडलाइंस हैं? कोई भी ज़रूरी नहीं होता है कंपनी जो कि लिस्टेड है रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में टू सबमिट ड्राफ्ट लेटर। जो भी कंपनी कंपनी को यहाँ पर जब अगर वो राइट इशू को करती है तो उस केस में कंपनी जो भी अगर स्टॉक एक्सचेंज में उनका लिस्ट, जो कंपनी लिस्टेड है उनको जो है ड्राफ्ट लेटर को सबमिट कराना मैंडेटरी नहीं होता, ठीक है। If merchant banker of category one, category first के अगर मर्चेंट बैंकर हैं, have not submitted offer letter to SEBI then company can not raise capital more than fifty lakh. अगर मान लो मर्चेंट बैंकर ने जो है उनको सबमिट ही नहीं कराया ऑफर लेटर sebi को, तो उस केस में कंपनी जो है सिर्फ पचास लाख तक की ही कैपिटल को रेज कर सकती है, उसके ज़्यादा तक की कैपिटल को वो रेज नहीं कर सकती। फिर है a company receive minimum subscription amount, जो भी मिनिमम सब्सक्रिप्शन अमाउंट होगा वो फोर्टी टू डेज़ के अंदर उसको रिसीव्ड होना जाना चाहिए, अदरवाइज कंपनी को जो है वो आठ दिन नेक्स्ट आठ दिन के अंदर अंदर रिटर्न करना पड़ जाता है, ठीक है। अगर वो नहीं हुआ तो फोर्टी टू डेज़ के अंदर अगर अमाउंट रिसीव नहीं हुआ है तो कंपनी को नेक्स्ट एट डेज़ के अंदर अंदर उसको क्या करना पड़ता है, रिफंड करना पड़ता है। इफ़ अगर कंपनी जो है रिफंड करने के लिए फेल हो जाती है तो कंपनी को उस पर इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा, जो कि under the companies act prescribed rates वहाँ पर जो है वो गिवन होते हैं उस इंटरेस्ट के कि कितना इंटरेस्ट उनको कंपनी को उन पर्सन्स को पे करना पड़ेगा जिनका अमाउंट उसने रिफंड नहीं किया है कंपनी ने। फिर उसके बाद है merchant bankers have to submit draft letter to SEBI before six week of issue. छः हफ्ते पहले ही जो है मर्चेंट बैंकर जो है ड्राफ्ट लेटर को सबमिट करा दे sebi के पास। They have issue, they have to issue draft letter within three months after including comments given by the S B I in their draft and they have to submit copy to SEBI with due diligence certificate. अब जो भी उन्होंने ड्राफ्ट लेटर सबमिट कराया था, अब उस लेटर को फिर दोबारा से विद इन थ्री मंथ्स के अंदर वो दोबारा से सबमिट कराती हैं और उसमें ये ध्यान रखती हैं कि क्या क्या कमेंट्स जो हैं sebi ने दी हुई हैं, यानी क्या क्या बातें sebi ने कही थी, तो उन ड्राफ्ट लेटर को वो प्रिपेयर करती हैं और सबमिट कराती हैं sebi के पास, और उसके बदले में वो क्या ले लेती हैं, एक सर्टिफिकेट ले लेती हैं। और जब आपका ऑफर लेटर प्रिपेयर किया जाता है तो उस केस में जितने भी प्रोविजंस होते हैं कंपनीज एक्ट के उनको फॉलो ज़रूर करना होता है जब आप राइट इशू को करते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो है वो गाइडलाइंस हैं bonus इशू की। तो issue of bonus share should be made from the free reserve. Free reserve fund में से जो है bonus शेयर जो है इशू किए जाते हैं और शेयर प्रीमियम जो है वो रिसीव्ड होगी सिर्फ और सिर्फ कैश में, किसी अदर फॉर्म में उसको रिसीव्ड नहीं होना है, ठीक है। अगर किसी अदर फॉर्म में रिसीव्ड हो जाती है तो वो इलीगल माना जाएगा।
उसके बाद है reserve created by revaluation of fixed asset should not be capitalise. अगर कोई भी रिजर्व आपके क्रिएट हुए हैं रिवोल्यूशन ऑफ फिक्स्ड एसेट के थ्रू तो उनको आपको कैपिटलाइज नहीं करना है। और उसके बाद है जो डिबेट डेवलपमेंट रिबेट रिजर्व जो है या फिर जो इन्वेस्टमेंट अलाउंस रिजर्व है उनको आप कंसिडर करेंगे फ्री रिजर्व के थ्रू, यानी फ्री रिजर्व की तरह मानेंगे। और इसकी जो फॉर द पर्पस इसलिए मानेंगे कि आप जो है रेजिडुअल रिजर्व्स को टेस्ट कर सके उस पर्पस के लिए मानेंगे कि आप जो है आपका जो बचा हुआ रिजर्व है उनको कैलकुलेट करना आसान हो जाए उस पर्पस के लिए, ठीक है। उसके बाद है a company which announce its is bonus share after the approval of board of director. जो भी कंपनी जो है अगर अपने बोनस इशू को अनाउंस कर देती है किसके अप्रूवल के बाद, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के अप्रूवल के बाद, तो वो जो है उन प्रपोजल को इम्प्लीमेंट करे within six months from the date of such approval. जो भी उसको अप्रूवल मिली है वहाँ से बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के थ्रू, तो वो छः महीने के अंदर अंदर उस पीरियड के अंदर अंदर उस प्रपोजल को इम्प्लीमेंट कर दे। फिर उसके बाद है the declaration of bonus in lieu of dividend is not meant. अगर आपने बोनस को किसी डिविडेंड के तौर पर दिया है तो वो यहाँ पर नहीं होगा, आपको किसी भी डिविडेंड के तौर पर जो बोनस है वो नहीं देना है। और bonus is not made unless the partly paid shares, यहाँ पर ये होना चाहिए कि आपके जो शेयर्स हों वो फुल्ली पेड अप हों। अगर पार्टली पेड शेयर्स हैं तो पहले उनको फुल्ली पेड अप बनाएंगे और उसके बाद ही उस बोनस शेयर्स को इशू किया जाएगा। जितनी भी कंटीजेंट लाइबिलिटी है वो डिस्क्लोज की जानी चाहिए ऑडिटेड अकाउंट्स में, जो भी नेट प्रॉफिट पर बियर हो रही हैं। और इनको जो है आपने रेजिडुअल रिजर्व को जब आप कैलकुलेट करेंगे तो उस इसको भी आपने उस अकाउंट में लेना है, ठीक है, कैलकुलेशन के टाइम पर लोगे जो भी कॉन्टीजेंट लाइबिलिटीज़ होंगी। जैसे हमने रेजिडुअल रिजर्व के लिए क्या किया था, जो हमारा डेवलपमेंट रिबेट रिजर्व था और इन्वेस्टमेंट अलाउंस रिजर्व था उनको भी कंसिडर किया था एज अ फ्री रिजर्व, तो इनको भी आप कंसिडर करेंगे। उसके बाद है there should be a provision in the articles of association of the company for capitalisation of reserve. अगर आपकी आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में जो है प्रोविजन होना चाहिए कि आप जो है अपने रिजर्व्स को कैपिटलाइज करा सकते हैं, अगर इस तरह का कोई भी प्रोविजन नहीं है तो कंपनी सबसे पहले अपने प्रोविजंस को अमेंड करेगी और एक रिजोल्यूशन पास करेगी जनरल बोर्ड मीटिंग के अंदर, ठीक है। फिर है अगर आपके जो है कंपनी के जो है सब्सक्राइब्ड और पेड अप शेयर कैपिटल जो है वो ज़्यादा हो गई है ऑथराइज्ड कैपिटल से, क्योंकि आप बोनस शेयर को इशू कर रहे हैं, तो आपको जो है यानी जो कंपनी है वो स्पेशल रिजोल्यूशन पास करेगी अपनी जनरल बोर्ड मीटिंग में कि उनका जो है सब्सक्राइब्ड और पेड अप कैपिटल बढ़ गए हैं, तो फिर वो क्या करें, अपनी जो ऑथराइज्ड कैपिटल है वो भी इंक्रीज करा दें। उसके बाद है the company shall get a resolution passed at its general board meeting. जैसे ही कंपनी ने अपने सारे रिजोल्यूशन वगैरह बोर्ड मीटिंग में पास करा लिए, उसके बाद जो मैनेजमेंट है वो डेट ऑफ डिविडेंड को डिक्लेयर करेगा उस ईयर में immediately after the bonus issued should be indicated. जिस ईयर में बोनस शेयर को आपने जो है इशू किया है उसी के उसी के नेक्स्ट जो ईयर में आप पे करते हैं, तो इस तरह से ही पहले ही बता देना चाहिए मैनेजमेंट को कंपनी के, ठीक है। आज हम यहीं तक ही टॉपिक करेंगे। सो नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे नेक्स्ट टॉपिक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.